साइट सोल्डर से मुरुम की जगा भरी जा रही मिट्टी लगातार हाथसों के बाद भी सबक नहीं ले रही निर्माण एजनसी किरनापूर मुख्याले में रजेकाओ से लांजी सडक मार्ग का निर्माण कारे राजा राम कंस्ट्रक्शन द्वारा किया जा रहा है जब से उक्त सडक मार्ग तयार किया जा रहा है निर्माण कारे में ठेकेदार की मनमानी सामने आई है यहाँ पर सडक के किनारे पट्री भराई में मुरुम की जगा मिट्टी डाली जा रही है साइट सोल्डर से मिट्टी डालने से सडक कितने दिन तक टिकाऊ रहेगा इस परसंदे है जब सडक का किनारा ही कमजोर होगा तो सडक की गुणवत्ता का अंदाजा लगाया जा सकता है ग्रामिनों में गुणवत्ता ही निर्मान को लेकर रोश का माहोल है इसके अलावा रोड निर्मान कारी में कई अनिमित ताय देखने को मिल रही है सडक निर्मान में की जा रही गड़बडी को विभाग के फिल्ड इंजीनियर द्वारा नजर अंदास किया जा रहा है ऐसी इस्थिती में सडक की मजबूती वा गुणवत्ता पर सवाल खड़े हो रहे हैं कारी की गुणवत्ता पर शुरू से सवाल उठते रहे हैं लेकिन फिल्ड अधिकारियों की लापरवाही के परिणाम स्वरूप गुणवत्ता हीन निर्मान बत स्तूरी जारी है धूल के गुबार से रहवासियों के साथ रहकीर भी परिशान रजेगाउं से लांजी सडक मार्ग का निर्मान कारे राजाराम कंस्रक्शन द्वारा किया जा रहा है जिसमें गुणवत्ता हीन और गैर जिम्मेदाराना कारे राजा राम कंस्ट्रक्शन द्वारा किया जा रहा है जिसमें ग्राम किरनापूर मुख्याले के बस स्टेंड से लेकर उतकरष्ट विध्याले किरनापूर तक सीसी रोड के दोनों तरफ साइट शोल्डरों में मुरुम की जगा मिट्टी डाली जा रही है जिस वजह से ग्राम में वाहनों की आवाजाही में धूल का गुबबार उठता है राहगीरों की आखों में धूल जा रही है लोगों की मकानों में वह दुकानों में प्रतिष्ठानों में धूल जा रही है लोग परिशान हो रहे हैं और गुणवत्ता हीन कारे को लेकर ग् विभाग के उदासीन रवये का खामियाजा भुगत रही आमजनता लोक निर्मान विभाग के गैर जिम्मेदाराना रवये के कारण राजाराम कंस्ट्रक्शन द्वारा किरनापूर में गुणवत्ता हीन कारी किया जा रहा है इसके पुर्व भी राजाराम कंपनी द्वारा अवन्ती चौक में अधूरी रोड छोड़ दी गई थी जिसमें एक ट्रक पलट गया था और उसके बाद यह लोग पुनह अपनी गलतियां दोहरा रहे हैं और रोड के दोनों तरफ मिट्टी डाली जा रही है जिससे धूल का गुबबार बन रहा है जिसके कारण बड़ी दुरगटना होने का भै बना रहता है वह आज अवंती चौक पर बारिश होने पर कीचर भी बन रहा है इससे वाहनों की आवजाही में काफी दिक्कत हो रही है MPCG 24 News Express किरनापूर से विकेश मिश्राम की रिपोर्ट